दोस्तों हमने कई बार सोशल मीडिया पे ऐसे वीडियो देखी है जिसमें पैटबल नसल का कुत्ता कभी किसी बच्चे पर हमला कर देता है और कभी किसी बजुर्ग इंसान पर और जब यह कुत्ता काटता है तो अपने दात को शिकार के शरीर में गड़ा लेता है इसके दातों की बनावट के कारण इसके दात लौक हो जाते हैं और लोग अंजाने में कुत्ते को डंडे लाठियों से मारते हैं पर इस थिती में कभी भी कुत्ते को मारना नहीं चाहिए क्योंकि मारने से कुत्ता और ज्यादा आक्रमक हो जाता है इसके बाद एक बेल्ट या कपड़े से कुत्ते की गर्दन को कुछ इस तरह से पकड़ ले ताकि वो आपके काबू में आ सके इसके बाद लोहे या लकड़ी के छोटी सी छड़ी को कुत्ते के दातों के बीच फसा कर उपर उठा दे इस तरीके से दातों का लॉक खुल जाएगा और कुत्ता अपना शिकार छोड़ देगा दोस्तों अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लिगे तो सब्सक्राइब करें हमारा चैनल इंक्रेडिबल हिंदी